Hi friends, welcome to my channel Aditi's kitchen. आज की रेसिपी है instant khaman dhokla की। सबसे पहले एक बड़ा बाउल ले लीजिए, उस पर रखिए स्टेनर और एक कटोरी besan को छान लीजिए। अच्छे से छान लीजिए ताकि जितने भी गुठलियाँ हो या गंदगी हो वो निकल जाए। एक कटोरी besan अच्छे से छान करने के बाद एक चम्मच उसमें हम sooji ऐड करेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है और यहाँ पे आधा चम्मच haldi powder. इसे भी हम अच्छे से छान लेंगे और एक बार इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक teaspoon sugar का। चीनी ले लीजिए आप, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। एक कटोरी besan से आप पूरे परिवार के लिए dhokla बना सकते हैं। यहीं पे मैं ऐड करूँगी एक टेबल स्पून oil का। oil डालने से हमारा बैटर बहुत ही स्मूथ और बहुत ही शाइनी बनेगा। ये इसे थोड़ा ज़रूर डालिएगा और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छा सा बैटर बना लेंगे। लम्स फ्री होना चाहिए बैटर बिल्कुल भी। यहाँ पे मुझे बैटर बनाने के लिए आधा कप पानी यूज़ हुआ है। इस तरीके से अच्छे से फेंट लीजिए ताकि कोई भी गुठलियाँ ना रहे इसमें। देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए हमारे बैटर की। अब इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए रख लीजिए ताकि sooji जो है वो थोड़ी फूल जाए। तब तक यहाँ पे टिन को हम ग्रीस कर लेते हैं oil से और पानी को मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया है। दो से तीन मिनट के बाद देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी eno. यहाँ पे मैंने एक पैकेट eno लिया है पाँच ग्राम के साथ। एक चम्मच पानी डाल के अच्छे से इसको फेंट लीजिए। बहुत ज़्यादा मत फेंटिएगा, बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स कर लीजिए। और तुरंत ही हमें इसे टिन में ट्रांसफ़र कर देना है। eno डालने के बाद बहुत ज़्यादा देर तक बाहर मत रखिएगा, तुरंत ही टिन में ट्रांसफ़र कर लीजिएगा मिक्स करने के बाद। और उसके बाद टिन को अच्छे से टैप बिल्कुल नहीं करना, इस तरीके से फैला लीजिए, बराबर कर लीजिए। और उसके बाद हम यहाँ पे steam कर लेंगे। एक स्टैंड रख लीजिए, उसके ऊपर टिन रख लीजिए और 20 मिनट के लिए ढक के छोड़ दीजिए। 20 मिनट बाद हमारा dhokla बिल्कुल भी रेडी हो जाएगा। देखिए 20 मिनट के बाद बिल्कुल भी हमारा dhokla रेडी हो जाएगा। इस तरीके से एक स्टिक से या की मदद से या चाकू की हेल्प से इस तरीके से डाल के देख लीजिए। अगर क्लीन आ जाए तो यानी कि हमारा dhokla बिल्कुल पक गया है। इस तरीके से इसको निकाल के ठंडा कर लीजिए। तब तक चलिए हम तड़के की तैयारी करते हैं। एक पैन लीजिए, पैन में डालिए एक चम्मच oil, एक चम्मच राई। राई जब अच्छे से चटकने लगे तो इसमें डालिए पाँच से छः मिर्चें। आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हो, लेकिन बिल्कुल तीखा नहीं होगा। इस तरीके से फ्राई कर लीजिए इसको अच्छे से। यहीं पे मैं ऐड करूँगी डेढ़ चम्मच चीनी।
हल्का सा नमक ऐड करूँगी यहाँ पे। और आधा कप पानी डाल के इसे हम बॉयल आने देंगे। कड़ी पत्ता भी यहीं पे ऐड कर दूँगी। और इसे अच्छे से मिक्स करके बॉयल आने दीजिए। बॉयल आना है, हमें चीनी को पिघला लेना है पूरी तरीके से। एक पतला सा सिरप ये तैयार हो जाएगा हमारा। देखिए बॉयल आने लगा है तुरंत ही। अब इसमें हम कटी हुई हरा धनिया डाल देंगे और उसे भी हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये हमारा तड़का बन गया है ढोकले के ऊपर डालने के लिए। अब आइए हम गैस बंद कर देते हैं और हम dhokla देख लेते हैं। ठंडा हो गया है। एक प्लेट पे इस तरीके से इसको टैप करके निकाल लीजिए। देखिए कितना spongy बना है। तड़का लगाने से पहले इसको काट लीजिए, जिस भी शेप में आप काटना चाहते हैं आप काट लीजिए। उसके बाद जो हमने तड़का बनाया था वो इसके ऊपर ऐड कर देंगे। इस सिरप डालने से हमारा spongy dhokla लंबे समय तक रहता है, ड्राई नहीं होगा, इस वजह से हम यहाँ शुगर सिरप डालते हैं। मार्केट में भी शुगर सिरप ज़रूर ही डालते हैं। इस तरीके से इसको सर्व कीजिए, ऊपर से कट कोकोनट ग्रेटेड से, हरे धनिया से गार्निश करके।